मानने सभापति मोदे आपने जन्जाती सेत्रिय विकास मांग संक्यात तीस पर मुझे बोलने के लिए समय दिया उसके लिए मैं आपका धन्यवाद देता हूँ मानने सभापति मोदे पूरा ही मेवाड और पूरा ही देश में वे रहने वाला आदिवाशी भाई भगवान राम से लेकर के जिन महापुरूसों ने जिन विद्वानों ने सा युद्धों में आदिवाश्यों की आवशक्ता पड़ी हो तो उन्होंने कंदे से कंदा मिला करके उनका साथ देने का काम किया उधारन के लिए मेवाड में महाणा प्रताप जो महाण की धरती राजस्थान की धरती विरो की धरती कहलाती है उस महाणा का सहयोग करने के लिए भी महाण के आदिवाशियों ने कई पीसे नहीं रहे और महाराना तो वो समय आ गया था कि गबरा गए थे कि युद्ध हारने वाला हूं मैं यू करके निरास हो गए थे लेकिन उस समय उनके सहयोग की रूप में राणा पूजा नेत्रतों कर रहे थे उन्होंने कहा में वाडों में वाडों मत गबराए राना इस तरह का वाक्य कहते हुए महाराना परताब को हिम्मत दे और पूरे कंदे से कंदा मिला करके लड़ाई लड़े और महाराना की विजे हुई इसी तरह आजादी की लड़ाई की मामला हो अंग्रेजों का मामला हो गुरो गविन मानगट की पहाड़ी का मामला हो अंग्रेजों ने तोब सलाई हो पंदरासा आदिवासी सहीद हुई है मानगट की पहाड़ी पे ये कोई कम इतियास नहीं है इतना बलिदान शुरू से करने के बाद आज भी आदिवासी परिवार उपर नहीं उटा मैं हमारे सत्ता में बेटे भाईयों को पूछना साता हूं सबापति मोदे आजादी के इस बहुत तरवर समय गाजस्थान में अगर सबसे ज़्यादा सरकारे रही हैं तो कांग्रेस की रही है आपकी जिम्मेदारी भनिती थी कि आदिवासीों को विकास के लिए बारी की से योजना बनाई जाए वो सिख्षा के सेत्र में हो, सड़क के सेत्र में हो, फोल बनाने का मामला हो, इसकोलों को क्रमोनत करने का मामला हो आदिवासी परिवारों को नोकरी देने का मामला हो, यह सब दिम्मेदारी उनकी बंटी थी लेकिन उन्होंने इस तरह का आदिवासी वोट बंद कर रहे जाए पड़ लिख जाएगा तो हमें वोट नहीं मिलेगा इस भावना को देखते हुए मुझे लगता है कि कोई योजना नहीं बनाई मान्य मंत्री मौदे यहां पर विराजे हुए हैं सभापती जी डाक्टर भीमराव अम्बेट कर जीने जब सभीधान का अंतिवरूप दिया और वोस अंतिवरूप में पूरे देश के अंदर वोस सभीधान में ये वेवस्ता दी गई कि भारत के अंदर रेने वाले हर कोने का आदिवासी सेत्र आदिवासी का परिवार उन्नति करे आगे बड़े उसके लिए दस वर्ष का आरक्षन की वेवस्ता करते हुए उन्होंने ये राष्टपती मौदे और राज्यमाल मौदे को कहा हर दस साल का हिसाब दो जितना आदिवासी नहीं बड़ा है जब तक इस आरक्षन को बड़ाते रो बड़ाते रो मैं मौदी जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि गए टाइम पर समय पूरा होने के बाद आपने एक मिनट नहीं लगने दिया और दस साल का समय आरक्षन की वेवस्ता आगे बढ़ा ही जिससे ज़रूर इस दस सालों में बढ़ाते रहे वो समिधान मानि मंत्री जी वो समिधान की वेवस्ता मेंने कहा है कि जब तक नहीं विकास होगा तब तक बढ़ाते रहे सरकार किसी की बया है साय आपकी आई हो तो जिम्मेदारी समिधान को देखते हुए है बढ़ाने का प्रावदान तो इसमें भी मोधी जी ने समिधान के अधारवर किया आपको तकलिब हो तो मैं आपको बता भी देना चाहता हूँ कि जिस समय भारती जन्ता पाल्टी का राज राजस्तान के अंदर आया बहरो सेंग जी सहकावज जी मुख्यमंत्री बढ़े होंगे और ही हमारा T.A.D. का मंत्रा लेब राजस्तान में पहली बार सुरुआत हुए इस T.A.S.P. A.R.E. को गोसित करने का काम किया तो भेरो सेंग जी ने पहले किया इसमें कोई सक्वाली बात ने इसमें बुरिया कमेटी और अटल जी को भी सरह जाता यह सारा हमारे पास तो परमानिक बात में बोद रहा हूँ इस सदन के अंदर मान्य सभापती मोदे और मान्य मंत्री मोदे से मेरा आगर है किस दे इस तरह की यह विवस्ता बजट में की गई है इस T.A.S.P. A.R.E. के विकास के लिए इन विवस्ताओं के लिए आप एक आती बाद T.A.D. के अपने आधिवासी जितने भी हमारे मेले हैं T.A.S.P. सेत्रे के अट्टाइसे मेले आते हैं साह कांग्रेस के हैं साह भारती जनता पाल्टी के हैं साह और हैं उनको आप बुला करके उनसे तो सलामसुरा करके क्योंकि ये भारत सरकार अगर T.A.D. का बज़ट देता है तो जन संक्या के अनुपात पे देता है तो हमारे विदायक लोगों का अधिकार बनता है मानने मंत्रि मोदे कि आप अलग से हमके बुला करके यहाँ पर इस एरिय में कौन सा विदान सभा में कौन सी सड़क बनानी है कौन सा वहाँ पर जन जाती है आसरम सात्रावास कोलना उस आसम सात्रावास के अंदर क्या बात्रोम सही बना हुआ है क्या बाउंडरी सही बनी हुई है कहां उस बच्चे को रहने की वेवस्ता सही है पीने के पानी सही है लाइट लगी हुई एक नहीं है उन बिस्तिरों के हालत क्या है उन सद्षेटरों की हालत क्या है उन तक्यों की हालत क्या है ये तो ज जुड़ा लिपकर के देखना पड़ेगा अपने को ये बाते सोटी मोटी बाते आपके पास में हमारे जैसे विदाएकों को आप बैठाओगे हमारी राए आप लोगे निश्वित तोर पर मैं कहता हूँ कि आपका ये जन्जाती का विभाग आपके नेत्रतों में राजस्थान में आगे बढ़ेगा लेकिन अभी तक आपने हमें हमने आपसे निवेधन भी किया हमने मान्य मुख्य मंत्रे जी को अलग से भी का कि मान्य मंत्री जी मेरे क्लास पेलों हैं कोलेश के साती हैं एक ही दिले से आते हैं फिर भी मेरे विधान सभा में आपने अभी मेरे कहने के अनुसाद आपने एक भी अनुसाद नहीं करिये यह बढ़ी खेद जनक बात है इसलिए मैं आप से आप से विश्वास रखता हूँ, कहता भी हो, मांग भी करता हूँ कि मेरा दो सेत्र हैज़ा है, पीपल खोट जो परतागर्दी लेके अंदर आता है वहाँ पर बोरी बांड़ गटी, जामली, केसरपुरा इन जगह पर अगर आप एक सात्रावास तो बालकों को खोल दे, एक लड़कियों को खोल दे तो वो दुरस्त मेरे विदानसभा सेत्र, गोतमेज़वर के पास का एरिया है वहाँ की बच्चियों को और बच्चों को पढ़ने का मौका मिलेगा आपको मैं एक बात का धन्यवाद दूँगा, आपने मेरे को बताया था कि कोटा में कोसिंग करने वाले लड़कों के लिए आपने गए साल से कोसिंग, निसुलक कोसिंग की आपने बज़र्ड में प्रावदान करके वेवस्ता की है लेकिन मेरा निवेदन है कि बासवड़ा जिला, डोंगरपूर जिला, उदेपूर मुक्यावास, माउंट आबो जो हमारा एरिया पढ़ता है, वहाँ पर भी आज प्रावट कोसिंगे चल रही है तो क्यों ने आप उसमें प्रावदान करके वहाँ पर भी हमारे निशुल कोसिंग की आप वेवस्ता करेंगे तो निशुत तोर पर हमारे लड़के आगे बढ़ करके प्रस्ताज अभी माननी है हमारे वरिष्ट सदे से माननी है देयराम जी ये भी टी अडी मंद्री पेले रहे हैं सभापती मौदे भी टी अडी मंद्री रहे हैं ननलाज जी मिरा नहीं हमारे बीश में लेकिन वो भी ये टी अडी मंद्री रहे हैं और आप परतमान में T.A.D. मंद्रियों, इन मंद्रियों का भी बटवार का काम हमने देखा है, और आप से आसा करता हूं, कि गाटोल विदान सभा के अंदर आप प्रसासनिक, आप अमर्थोन और ये जामले के अंदर दो सात्रावास खोलने के लिए मैं आपको निवेदन करूँगा, निश्चित रूप से मुझे भरोसा है, कि आप अपनी वेवस्ता बज़ट के अंदर करके, आप मेरी बात को माने मेरा आप से निवेदन है, कि हर विदायक को ज़्यादा नहीं, तो पेजल के लिए आप T.A.D. मत से कम सो सो हैंद परम अलग से प्रावदान करें तो, बहुत ही बड़ी है, मुख्य मंतरी जी ने तो सालिस सालिस दिये, ट्यूब बेल दिये, दस-दस, उनको तुमें धन्य इसलिए दे रहा हूं, कि उन्नों ने दे इतनी हिम्मत की, लेकिन आपके पास तो बहुत बड़ा T.A.D. का खजाना है, तो उसको आप खाली करने की कोशिज करें तो बहुत ही अच्छा रहेगा, मैं आप से निवेदन करता हूं, कि हमारी जब भारती जनता पार्टी गए टाइम सरकार थी, उसमें T.A.D. का बज़र्ट लगा करके मान्य वसुनाजी ने पूरे संभाग में नराजास्तान में कम से कम एक हजार आगल मावारी केंद्रे खोलने का परावदान कर दिया, ये तिसरा बज़र्ट जारा है, आपकी सरकार ने और आपने क्यों ने ऐसा न कानने का विवस्ता उन धानी, मज़रों पारों में अगर आप करें, अभी भी मौका है, आप इसमें प्रावदान करें, आपके हाथ में है, मेरा निवेदन है, मान्य मंत्री मोदे, इस तरह का इस मावाड़ी केंद्रों में भी करें, रोज हमारे पास में घर जाते हैं, कम स सुबह से साम तक, एक से दस लड़के बेरोजगार, मावाडी केंद्रे की दरका से लेकर के हमारे पास में आठे हैं, अब हम बज़र भी बताएंगे, दूसमें तो कोई प्रावधान ही नहीं, तो वहाँ नहीं है, प्रावधान तो मेरा निवेदन है, कि ये ट्येटी का प बज़रे में आपका बज़र जाएता हमें अच्छा लगेगा, साथ सोटा फूल बनावें, साथ सोटा है निकट बनावें, आप ने देखा होगा, सडके हमारी अदूरी पड़ी हैं, गावधानी के लिए, मैं तो अटल जी नहीं रहा हैं इस धर्ती पे, हिंदुस्तान की दर्ती पे, लेकिन उनको धन्यवाद देता हूं, उनको याद करता हूं, कि यह मेवाडी नहीं, पूरा राजस्तान, पूरा देश, गावधानियों में रहने वाले लोग, बड़ी सम्मान के साथ में आटल जी को याद करेंगे, कि आपने प्रदान मंत्री सड़की होजना, पहली बार संसत के अंदर लागू करने का काम किया, जिसकी वज़े से, आज़ पूरे देश के गाव सड़कों से जूड़े हैं, लेकिन हमारा दूरबाद यह यह है, कि पिछले तीन साल से, जो सड़के हमारी PMGY की स्विक्रत थी, जिसके टेंडर हो गए थे, ठेकेदारों ने काम कर दिया, लेकिन आज तक सरकार ने उनका पैसा ना देने के वज़े से, कोई टेंडर लेने के लिए, या कोई काम करने के लिए, तयारन मजबूर हो गया, इसलिए मैरा आप से निवेदन है, कि इस तरह के काम, जिस तरह से मोदी जे पूरे देश में भी, गरीब को उपर उठाने के लिए, जी, सब्जेक तो वही तो जनजाती पे ही तो बहुद रहा हो, मैरा कोई सेंज नहीं है, मैं जनजाती पे ही बहुद रहा हो, जनजाती का विकास हो, आपके राज में काम नहीं हुआ जनजाती का, आपके राज में तिसरे बजट में हमारे जनजात पर बोल रहा हूं मैं इस कोई मैं इस विशे से सोड़ के नहीं बोद रहा हूं इसलिए इसलिए मेरा मेरा आप से सरकार से निवेदन है मेरा सरकार से भी निवेदन है आज मेरे बासवड़ा जिले की कलेक्टरी का भवान जो बर्सों पुराना बढ़ा हुआ पीड़ा वालों अग्ज कितने करम सारी कितने हमारे प्रसाश ने का अधीकारियों का नुक्सान हो जाय मानने मंत्री मोदे सरकार ने बजट में मैंने का था लेकिन इसमें उसमें कोई प्रावदान नहीं किया तो आप T.A.D. में से बले कलेक्ट का बवन बढ़ा करके आप फिता काटके विगाटन कर दे तो हम स्वागत करेंगे आपको कोई दिक्कते वाड़ी बात नहीं है इसी क मां पर विका सदीकारी और स्टाफ को बेटने की जरू है नहीं बजट में प्रावदा ने किया नहीं है मैंने मांग भी रखी थी लेकिन मैं सदन के माध्यम से सभापती जी के माध्यम से मान्यम मंद्री मोदेश को ध्यान याद दिलाना चाहता हूं कि आप इस तरह का काम क आपने मा नाम बदलने का काम भी किया है लेकिन जन्जाती सेत्र के अंदर हमारा दुरवाय किया है मैं एक आपको बतार जाता हूं के हमारे रास के अंदर पंडित दिन दियाल उपाद्या के नाम से सामुदाइक भवन सिवक्रत किये थे पंचास समिती मुख्याले पे और वो लागत किसकी थी 45 लाग के लेकिन सारी प्रिक्रिया होते होते आसार सहीता लगने के वज़े से वो भवन बने नहीं लेकिन अभी गए बज़ट के आंदर आपने प्रावदान किया उसमें लिका है डाक्टर भीम राव अम्बेट कर सामुदाइक भवन और उसकी लागत 45 कोई बाद ने आपने नाम मदल दिये मदल दिये कोई बाद ने लेकिन उस भवन को बढ़ा हो तो सही मैंने घाटोली विदान सभा में उस भवन का उस सिलाने अजमें वहां मिनासस्तान में किया था जहां आपकी गाडिया भी वहां होकर कर हाईवे पे होके जाती हैं बले बारी मेरी पट्टी का हाटा देना लेकिन वहां पर आप भी भवन को वापस बनाने का काम अगर दल्दी कर देंगे तो जन्ता आपको याद करेगा मेरा माने सभापती सरकार से आग रहे है और निवेदन है कि पीपल कोट सेत्रे के अंदर जो हमारी बिजली की पानी की वेवस्ता टंकिया तो बन गई है L&T कंपनी के दोवारा जो पिछले हमारी सरकार ने सुरुआत की थी जिसमें आपका भी एरिया पड़ता है आदा और आदा एरिया मेरा भी पड़ता है लेकिन मेरा आपसे एक निवेदन है कि माई बान हमारा उदेपूर संबाग का सबसे बड़ा बान्द है वहाँ से कई जगा पावराउस से बिजली की उत्पादन होता है लेकिन दुर्बाग यही है कि एक रामगड गाव है जो माई के गेट लगए हुए उसके पास का जो उस मकान तो मेरे विदान सबाग में आते है और पूरा गाव सित्तर प्रजैन आपके विदान सबाग में आता है और दुर्बा की यह है कि उस गाव को आज एक बिजली का एक बलब वहाँ पर नहीं मिला लाइन नहीं गई उन लोगों को उनकी जमीनें भी डुबी है वो देख रहे हैं माई पान इतना बड़ा इतना पर वहाँ पर पास नमबर पर भी बिजली उत्पादल हो रही है दूसरी जगा पर भी हो रही है लेकिन उनके लिए कुछ भी नहीं हो रहा है कर्पैस महाँद करें अभी सुरूज किया है मैंने मानने सभापती मोदे मेरा सरकार से एक निवेदन है मेरा सरकार से एक निवेदन है मैं परदान रह करके आया हूँ और हमेले बनके आपके बीश में हो आपका अच्छी तरह से मालूम है कि पंचाज समीति में नरेगा जैसी योजना है और सरकार ने स्रमिक कार्ट बढ़ा करके एक तौपा दिया था उस सो दिन मजदूरी करने वाला स्रमिक का अगर हाथ कट जाएगा पाउं कट जाएगा आया उसके कोई गटना हो जाएगा तो स्रमिक कार्ट के माध्यम से उसको बहुत बड़ी बेनिपिट मिलने वाड़ा था लेकिन आपकी सरकार आने के बाद में आपने पंचाज समीति से उस स्रमिक कार्ट को बढ़ा किने की योजना जिला हैड़कौटर पे आपने कर दी वहां पर कर दी जिसकी होज़े से वहां ना तो स्रमिक अधिकारी है ना वहां पर इस्टा बेठता है ना वहां पर सो दीन काम करने वाड़ा मज़ूर वासवड़े तक जा सकता है एड़कौटर तक इसको आप परिवर्तन करें सरकार इस मामले को परिवर्तन करके वापस इस स्रमिक कार्ट की बढाने की पंचाज स मेति में विवस्ता करें तो वहां के अस्तानी हैं लोग जो रोजगार करते civilization इनको ज्यादा स्रमिकार बढ़ेगा समाप्त करें मानिस्सं इसमाप्त करें समयाप्त हो गया अच्छिबाद है आपको मानते हुए आपटे मेरे को बोलने के लिए इस तरह की बात तो अरे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद